ऐसे ऐसे पुजारी हैं जो 2 घंटा 3 घंटा पूजा करेंगे, लेकिन ऑफिस जाएंगे तो बिना घूस के किसी का काम नहीं करेंगे। क्यों? क्योंकि हमने धर्म से मनुष्य को काट दिया है और लाकर किसी देवी देवता ईश्वर ब्रह्म को बैठा दिया है। ठीक है, आप मानते हैं किसी देवी देवता की पूजा करते हैं, किसी भगवान भगवती राम रहीम की पूजा करते हैं, आपकी मर्जी, उससे हमें कोई लेना देना नहीं है। लेकिन पूजा की कसौटी क्या है? धर्म की कसौटी क्या है? पूजा और धर्म की कसौटी है जीवन का पवित्राचरण से पूर्ण होना। यदि हमारा व्यवहार, हमारा आचरण, हमारे कर्म शुद्ध नहीं है, यदि हमारे व्यवहार, आचरण, कर्म से दूसरों को तकलीफ मिल रही है, दूसरे के अधिकारों का हनन हो रहा है, किसी का अनादर और तिरस्कार हो रहा है, तो पूजा और धर्म की कसौटी तो नहीं हुई। पूजा का अर्थ है ऐसा व्यवहार, ऐसे कर्म और आचरण जिनसे हमारा मन तृप्त और संतुष्ट तो हो ही, दूसरों को भी सुख और सुविधा मिले। इसीलिए KABIR साहब ने कहा था कि जह जह डोलूं सो परिक्रमा, जो कुछ करूं सो पूजा, जब सोऊं तो करूं दंडवत, भाव मिटाऊं दूजा। हमारा मन इतना पवित्र हो, हमारे कर्म ऐसे संतुलित हों कि हम जो कुछ करें सब पूजा बन जाए। मन पवित्र है तब जो कुछ जहां आते जाते हैं सब भगवान की परिक्रमा हो रही है। ये पूरी दुनिया भगवान का मंदिर, भगवान का घर, और जितने नर नारी घूम रहे हैं सब भगवत रूप हैं। और मन पवित्र नहीं है, मन में कलुषित भावना है, कितनी भी पूजा करें जीवन में कोई बदलाव नहीं होगा। अभी हम सुन रहे थे पूर्व प्रवक्ता द्वारा कि हमारा मन कैसा है। यदि हम शौचालय में बैठे हैं और हमारा मन एकदम पवित्र है, पवित्र विचारों में डूबा हुआ है, तो शौचालय हमारे लिए मंदिर बन गया।
और जिसे हम मंदिर कहते हैं, वहां किसी महापुरुष की मूर्ति है, यांत्रिक ढंग से हम पूजा कर रहे हैं और पूजा करते समय हमारे मन में किसी व्यक्ति की याद आई, हमारा मन क्रोध से भर गया, द्वेष भाव से, ईर्ष्या भाव से भर गया। किसी युवती की याद आई, हमारा मन काम वासना से अभिभूत हो गया। किसी पदार्थ की याद आई, हमारा मन लोभ से भर गया, तो मंदिर को हमने कूड़ा घर बना लिया। वो मंदिर हमारे लिए मंदिर नहीं रह गया, किसी और के लिए मंदिर हो सकता, हमारे लिए तो कूड़ा घर बन गया है, क्योंकि हमारा मन वहां गंदा हो गया है। मन पवित्र है तो हर जगह मंदिर है, भटकना कहाँ है, और उस पर ध्यान नहीं दिया जा रहा है। आज के युग में जीने वाला आदमी, उसका बाहर कुछ और भीतर कुछ। जीवन का जो व्यवहार है, उसका जो रहन सहन है, रहन सहन तो ऐसा है कि एकदम अप टू डेट, लेकिन मस्तिष्क अभी भी वही सड़ी गली बातों में घूम रहा है, वही जड़ मान्यताओं में, भ्रम अंधविश्वास में घूम रहा है। मन पर विचार नहीं किया जा रहा है। मैं तो कह रहा था KABIR साहब की पंक्ति कि सदा धर्म जाके हृदय बसी, राम कसौटी कसते ही रही। जिसके हृदय में सदैव धर्म का निवास होता है, वह अपने आप को राम कसौटी में कसता रहता है। राम कसौटी क्या है? अंतरात्मा की आवाज। अब अंतरात्मा की आवाज क्या? हर आदमी कहा तो जा सकता है कि हर आदमी अपने अंतरात्मा के अनुसार ही तो काम कर रहा है। कहां हम सुनते हैं अपने अंतरात्मा की आवाज? अंतरात्मा की आवाज सुनने वाला व्यक्ति कोई गलत काम कैसे कर सकता है? धर्म की छोटी सी परिभाषा हमारे मनुष्यों ने हजारों वर्ष पूर्व दी थी। श्रूयताम धर्म सर्वस्वं श्रुत्वा चैवावधार्यताम आत्मनः प्रतिकूलानि परेशान न समाचरे। धर्मों के सार को सुनो और सुनकर उसका आचरण करो। वो क्या है? जो अपने प्रतिकूल हो, जो हम अपने लिए नहीं चाहते, वह दूसरों के साथ न करें।
इतना में पर्याप्त है। इसमें सारी पूजा, सारी साधना और सब कुछ आ जाता है। हम अपने लिए क्या नहीं चाहते किसी आदमी को बताना पड़ेगा। किसी से भी पूछ करके देखो तुम अपने लिए क्या क्या नहीं चाहते हो, बहुत आराम से बता देगा। तो अपने लिए जो नहीं चाहते, जो व्यवहार, जो कर्म, जो आचरण हम अपने लिए नहीं चाहते दूसरों के साथ न करें। इसकी विपरीत भी कहा जा सकता है, हम अपने लिए जो चाहते हैं वह दूसरों के साथ करें। बस धर्म हो गया, सारी पूजा हो गई। इसमें आप किस देवी देवता को मनाते न मनाते आपकी मर्जी, यहाँ के देवी देवता की आवश्यकता नहीं है। ये सारे देवी देवता तो आपके मन के खिलौने हैं, आप बनाते रहिए कितने देवी देवता। राधा कृष्णन ने लिखा है भारतीय दर्शन में कि आदमी का दिमाग देवता बनाने का कारखाना, सारे देवी देवता आदमी के दिमाग से बन करके निकलते हैं। अल्लाह राम जियो तेरी नाई, जिन पर मेहर हो तुम साईं। साहब कहते हैं, ए भाई तुम अल्लाह और राम को बाहर क्यों खोज रहे हो? तुमसे अलग कोई अल्लाह और राम नहीं है, वे भी तुम्हारे जैसे हैं, तुम्हारा अपना आपा है। यदि तुमसे अलग है तो तुम्हारे जैसे हैं। और जिन पर मेहर हो तुम साईं, तुम जिस पर कृपा कर दो वही भगवान हो जाता है। देखा होगा आप लोगों ने, समय आता है आदमी सड़क से कि गाय को गोबर उठा लेता है, उसी का बना लेता है गणेश, गोबर ही गणेश बन जाता है। आदमी की मर्जी, चाहे गोबर गणेश बना, चाहे गणेश को गोबर बना ले, दोनों कर सकता है आदमी। और भगवान बनाना तो हमारे देश में बड़ा सस्ता है, बड़ा सस्ता भगवान बनाना। किसी आदमी की सेवा करने में तो थोड़े खर्च लगेगा, मेहनत लगेगी, लेकिन भगवान बनाने में कोई खर्च नहीं लगता है। मुश्किल से आप पास 50 पैसे 1 रुपए हो तो उसका आप बंधन खरीद ले, कुमकुम खरीद लीजिए, 1 रुपए का तेल खरीद लीजिए, दोनों को मिला दिए, पत्थर में लगा दिया, हनुमान जी बन गया, भगवान बन गया। अब पूजा कर लीजिए आप। इतना सस्ता है भगवान बनाना।
लेकिन भगवान को जीवन में आचरण करना, पूजा करना बड़ा सरल है, व्यवहार में लाना यही कठिन है। और KABIR हमारी दृष्टि इसी तरफ केंद्रित करते हैं। पूजा का मतलब क्या है? जीवन की पवित्रता। जीवन पवित्रता का मतलब क्या है? मन वाणी कर्मों की पवित्रता। हर आदमी के पास तीन है, मन है, वाणी है और इंद्रियां हैं। क्या हमारा मन संतुलित है? वैसे हम संतों से सुनते हैं, शास्त्रों में पढ़ते हैं कि अनेक जन्मों के पुण्य संस्कार उदित होते हैं तब मनुष्य जीवन की प्राप्ति होती है। हम इसी गहराई में न जाएं, जो भी होता हो, लेकिन पढ़ते हैं, सुनते हैं, ठीक है, मान लेते हैं चलो इस बात को। तो हम कह सकते हैं कि हमारे पूर्व जन्मों के पुण्य संस्कार उदित हुए तो हमें मनुष्य जीवन की प्राप्ति हुई, ठीक। अब हमें सोचना यह है कि पुण्य की कमाई से, पुण्य के प्रताप से हमें जो मनुष्य जीवन मिला है, इसमें हम पाप की कमाई कर रहे हैं या पुण्य की कमाई कर रहे हैं? हमारे जीवन में पाप की मात्रा ज्यादा है या पुण्य की मात्रा ज्यादा है? बताएगा कौन? किसी को पापी कह करके देखो, बड़ा मुश्किल में पड़ जाएंगे। गलत से गलत काम करने वाला आदमी भी अपने को गलत काम करने वाला नहीं मानता, वो अच्छा मानता ही है। कोई दूसरा नहीं बताएगा। हमें स्वयं अपने को कसना है कि हम पाप कर रहे हैं या पुण्य कर रहे हैं। यदि हमारे मन में चिंता है, दुख है, भय है, तनाव है, और यही चिंता, भय, दुख, तनाव में हम जीवन जी रहे हैं, तो हमारे जीवन में पाप की मात्रा ज्यादा है, हम पाप पर पाप करते चले जा रहे हैं। कितना हम जानते हैं, कितना हम पढ़े हैं, कितना हम पूजा करते हैं, हमारे पास कितनी संपत्ति है, कितने के हम मालिक हैं, इससे कोई मतलब नहीं है। दुख में जीवन व्यतीत हो रहा, मन तनावग्रस्त, ईर्ष्या से ग्रस्त, कभी चैन नहीं, तो यही तो पाप की पहचान है। और यदि मन हल्का फुल्का है, प्रसन्नता से भरा हुआ है, सरल है, निर्ग्रंथ है, निर्भय है मन, तो समझना चाहिए हमारे जीवन में पुण्य की मात्रा ज्यादा हो रही है।
तो मैं कह रहा था कि पुण्य के परिणाम से मनुष्य जीवन तो मिला, लेकिन कमाई हम किसकी कर रहे हैं? समान रूप से हम कह सकते हैं हम कोई चोरी नहीं करते, हत्या नहीं करते, डाका नहीं डालते, व्यभिचार नहीं करते और कोई काम नहीं करते, हम कहां पाप कर रहे हैं? स्थूल पाप से तो आदमी प्रायः बचा रहता है। लेकिन यदि अपने पड़ोसी की उन्नति देखकर, किसी प्रकार की उन्नति देखकर हमारे मन में ईर्ष्या का भाव जगा तो हमने पाप कर लिया। किसी की भी उन्नति को देखा, हमारा मन जल गया, ईर्ष्या आ गई मन में, तो हमने पाप किया और हमें दुखी होना ही होना है। किसी अभावग्रस्त आदमी को देखकर, दुर्बल आदमी को देखकर हमारे मन उसके लिए उपेक्षा और घृणा का भाव आया तो हमने पाप कर लिया। किसी आदमी को दुखी देखकर हमारे मन में प्रसन्नता होती तो हमने पाप कर लिया। हमारा मन तो ऐसा होना चाहिए कि कोई व्यक्ति चाहे रात दिन हमारा विरोध करता हो, रात दिन हमें दुख देने में लगा हुआ हो, समय कुसमय हमारा अपमान करता हो, हमारी निंदा करता हो, उसको भी दुखी देखकर यदि हमारे मन में प्रसन्नता हुई तो हमने पाप किया। कोई हमारा कितना बड़ा सा बड़ा विरोधी क्यों ना हो, हमें उच्छेद करने में ही लगा हुआ हो, उसके लिए भी हमारे मन में हर समय मंगल कामना होनी चाहिए। जैसा हमारा मन होगा, मन की भावनाएं होंगी, मन के विचार होंगे, वैसे ही हमारे जीवन का निर्माण होगा। आदमी अपने जीवन का निर्माता, अपने भाग्य का विधाता स्वयं है। इस भ्रम में न पड़िए कि आपके भाग्य को लिखने वाला कोई दूसरा विधाता कहीं बैठा हुआ हो, वह विधाता भी आपका ही बनाया हुआ है। अपने भाग्य का भी और जीवन का विधाता हम और आप स्वयं हैं। तो अपने जीवन को देखें, हम कैसा जीवन जी रहे हैं। हमारी दौड़ सदैव बाहर की तरफ। हम जमाने तो होते हैं, आज कहते हैं ये तो भौतिक जमाना है, भौतिक वृद्धि ज्यादा हो गई है। आज ही नहीं, सब समय लोगों की दौड़ बाहर की तरफ रही है। वस्तुओं की आवश्यकता है, भौतिक हमारा शरीर ही भौतिक है, इसके लिए भौतिक वस्तुओं की आवश्यकता है और जीवन पर्यंत रहेगी, इसे इंकार नहीं किया जा सकता। विरक्त से विरक्त साधु को भी जीवन निर्वाह के लिए रोटी, कपड़े, मकान की आवश्यकता पड़ती है, कैसे इंकार किया जा सकता है? लेकिन इन्हें पाने में हम नीति अनीति की परवाह नहीं करते।
दूसरे के अधिकार पर डाका डालते हैं, व्यवधान डालते हैं, तो हमें दुख भोगना ही भोगना है। फिर कितनी संपत्ति इकट्ठी कर लें, चैन से जीवन व्यतीत नहीं हो गए, धर्म नहीं है। मैंने कहा था कि सदा धर्म जाके हृदय बसी, राम कसौटी कसते ही रही। जिसके हृदय में सदैव धर्म का निवास होता है वह अपने आप को राम कसौटी में कसता है।
सदगुरुदेव।